नमस्कार, आपका स्वागत है फटाफट खबरों में। आज हम लेकर आए हैं हिमाचल प्रदेश के हर छोटे बड़े शहर की सबसे तेज और ताजा खबरें। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो कहां से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइए। हिमाचल के मुख्यमंत्री सुक्खू ने केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत से की मुलाकात, किया ये आग्रह। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने गुरुवार को नई दिल्ली में केंद्रीय संस्कृति एवं पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत से मुलाकात की। मुख्यमंत्री ने राज्य में नए और एकीकृत पर्यटन स्थलों के विकास के लिए भारत सरकार से सहयोग का आग्रह किया। उन्होंने केंद्रीय मंत्री से विशेष केंद्रीय सहायता योजनाओं के तहत राज्य को सहयोग देने का भी अनुरोध किया है। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि विस्तृत परियोजना रिपोर्ट कुछ सप्ताह में भारत सरकार को सौंप दी जाएगी। उन्होंने कांगड़ा जिले के देहरा में wellness centre cum health resort और औहर बिलासपुर में एकीकृत पर्यटन परिसर के निर्माण के लिए सहयोग मांगा। मुख्यमंत्री सुक्खू ने कहा कि राज्य सरकार पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए राज्य में जल क्रीड़ाओं को बड़े पैमाने पर बढ़ावा दे रही है। हिमाचल में तेजी से बदल रहा मौसम, 5 शहरों का तापमान 10 डिग्री से कम। हिमाचल में साफ मौसम के बावजूद पहाड़ पर पारा तेजी से लुढ़क रहा है। बीते 24 घंटे के दौरान तापमान में 1.7 डिग्री सेल्सियस का अंतर देखने को मिला। अधिक ऊंचाई वाले इलाकों में जबरदस्त ठंड का एहसास हो रहा है। यहां रात का तापमान 1 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया। प्रदेश भर में रात और सुबह का तापमान अब 15 से 17 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गया है। मौसम विभाग ने आगामी दिनों में तापमान में और गिरावट की संभावना जताई। कुकसमेरी में 1 डिग्री, केलांग 1.4 और कल्पा 4.4 डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया। प्रदेश के इन तीनों इलाकों में सबसे ज्यादा ठंड महसूस हो रही है। बिजली बोर्ड कर्मचारियों को मिलेगा 4% डीए। हिमाचल प्रदेश राज्य बिजली बोर्ड के कर्मचारियों को बिजली बोर्ड प्रबंधन ने 4% डीए देने की घोषणा कर दी है। बिजली बोर्ड के नियमित कर्मचारियों को अभी ये लाभ जारी कर दिया गया है। बिजली बोर्ड के एनपीएस कर्मचारियों को देय डीए के लिए अलग से निर्देश जारी किए जाने हैं। इसकी अलग से अधिसूचना जारी की जाएगी। इस बार बिजली बोर्ड के कर्मचारी और पेंशनर्स को वेतन भी 28 अक्टूबर से पहले मिल जाएगा। इससे पहले राज्य सरकार ने इनकी घोषणा कर दी है। इस तर्ज पर राज्य बिजली बोर्ड के कर्मचारी भी लगातार इसकी मांग कर रही थी। सिविल अस्पताल कंडाघाट में मिल रही एक्सपायरी डेट की दवाएं, सीएमओ ने दिए जांच के आदेश। स्वास्थ्य मंत्री कर्नल धनीराम शांडिल के गृह क्षेत्र कंडाघाट के सिविल में एक्सपायरी डेट की दवाओं का मामला सामने आया। इन दवाओं की एक्सपायरी डेट अगस्त में खत्म हो गई थी। इसके बावजूद रोगियों को ये दवाएं वितरित की जा रही हैं। इससे अस्पताल के डिस्पेंसरी के कर्मचारियों की कार्यप्रणाली पर सवाल खड़े हुए। मामला सामने आने के बाद कार्यकारी सीएमओ ने इस पूरे मामले की जांच के आदेश दिए हैं। बीएमओ सायरी अजय सिंह को इस मामले का जांच अधिकारी नियुक्त किया गया।
नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर बोले, सुक्खू सरकार पर है जनता को दी गई रियायतें छीनने का भूत सवार। पूर्व मुख्यमंत्री एवं नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने कहा कि प्रदेश सरकार की कथनी और करनी में दिन रात का अंतर है। सरकार चाहती है कि जनता ही स्वयं सब्सिडी छोड़े और खुद इनके सिपा सलार सरकारी धन की मौज करें। अपने विश्व क्षेत्र दौरे पर सराज आए पूर्व मुख्यमंत्री ने एक मंत्री के बयान को हास्यास्पद बताते हुए कहा कि कैबिनेट सब कमेटी मीटिंग के बाद मंत्री प्रेस में आकर जनता से अपील कर रहे हैं कि वे खुद आगे आकर सरकार की ओर से दी जा रही बिजली पर सब्सिडी त्याग दें। हाईकोर्ट ने सरकार से स्वास्थ्य सुविधाओं से जुड़े पदों को भरने में देरी पर लिया कड़ा संज्ञान। हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट ने स्वास्थ्य सुविधाओं से जुड़े पदों को भरने में देरी पर कड़ा संज्ञान लिया है। कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश तरलोक सिंह चौहान और न्यायाधीश सत्येन वैद्य की खंडपीठ ने स्वास्थ्य निदेशक को प्राइमरी हेल्थ सेंटर में विभिन्न पदों की रिक्तियों सहित पूर्ण ब्यौरा कोर्ट के समक्ष रखने के आदेश दिए हैं। कोर्ट ने ये जानकारी निदेशक को शपथ पत्र के साथ पेश करने के आदेश दिए। इससे पहले हाईकोर्ट ने स्वास्थ्य सचिव से पूछा था कि प्रदेश के विभिन्न स्वास्थ्य केंद्रों में चिकित्सकों समेत अन्य स्टाफ के 1450 रिक्त पड़े पदों को कब तक भर लिया जाएगा। खुशखबरी, हिमाचल में 6297 पदों पर शिक्षकों की भर्ती आज शुरू, किन विषयों के कितने पद खाली। नए शैक्षणिक सत्र से स्कूल्स में राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत तैयार पाठ्यपुस्तकों से पढ़ाई शुरू करने की तैयारी है। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने देश के सभी राज्यों को चिट्ठी लिखकर खाली पदों को भरने को कहा है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू करने वाला हिमाचल देश में पहला राज्य है। शिक्षकों के पदों को भरने की प्रक्रिया भी हिमाचल सरकार पहले ही शुरू कर चुकी है। प्री प्राइमरी कक्षाओं में बच्चों को पढ़ाने के लिए 6297 प्रारंभिक बाल्यावस्था शिक्षकों की भर्ती की जा रही है। दृष्टिहीन संघ की बैकलॉग के पदों को भरने की मांग पर नवंबर में होगी बैठक। राष्ट्रीय दृष्टिहीन संघ की मांग पर सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग के सचिव ने सभी विभागों की बैठक बुलाई। ये बैठक नवंबर महीने के पहले सप्ताह में होगी। इसमें विभाग के अधिकारियों को रोस्टर के साथ बुलाया है। विभागों में उक्त कोटे के कितने पदों का बैकलॉग है, ये तमाम जानकारी बैठक में रखी जाएगी। इसके बाद इस पर रिपोर्ट तैयार कर सरकार को भेजी जाएगी। केंद्र से राज्य सरकार का आग्रह, प्रदेश की 386 मिनी आंगनबाड़ी को न किया जाए बंद। केंद्र सरकार ने प्रदेश की 153 मिनी आंगनबाड़ी को अपग्रेड करने की मंजूरी तो दे दी, लेकिन इस दौरान शेष 386 मिनी आंगनबाड़ी को बंद करने का फरमान भी जारी किया। ऐसे में प्रदेश सरकार की ओर से इन आंगनबाड़ी केंद्रों को बंद न करने का आग्रह केंद्र सरकार से किया गया। हालांकि मामले पर मुख्यमंत्री की ओर से भेजे गए डीओ में भी इन 386 मिनी आंगनबाड़ी को बंद न करने की सिफारिश की गई है।
आयुर्वेदिक कॉलेज पपरोला और छोटा शिमला में शुरू होगा वेलनेस पंचकर्म, आरकेएस की बैठक में फैसला। आयुर्वेदिक कॉलेज पपरोला और छोटा शिमला जिला अस्पताल में जल्द ही वेलनेस पंचकर्म की सुविधा मिलेगी। आयुष मंत्री यादवेंद्र गोमा की अध्यक्षता में हुई अस्पताल की आरकेएस की बैठक में ये फैसला लिया गया। छोटा शिमला जिला अस्पताल की आरकेएस को 60 लाख रुपए का बजट भी मंजूर किया गया। उन्होंने कहा कि प्रदेश में जल्द ही सभी जिलों में नेचुरल थेरेपी भी शुरू की जाएगी। प्रदेश के आयुर्वेदिक अस्पतालों में जल्द ही आयुष विभाग वेलनेस पंचकर्म की सुविधा शुरू करने जा रहा है। सुक्खू सरकार की बड़ी पहल, लोगों की परेशानी सुनने घर घर जाएंगे हिमाचल सरकार के मंत्री। हिमाचल प्रदेश में मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के नेतृत्व वाली सरकार एक नई पहल करने जा रही है। बता दें कि इस मुहिम के तहत हिमाचल प्रदेश सरकार के मंत्री राज्य के दूर दराज इलाकों में लोगों के घर घर जाकर उनकी परेशानियों को सुनेंगे और उनका निपटारा कर सकेंगे। ये पहल मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू खुद करने जा रहे हैं। मुख्यमंत्री सुक्खू 26 अक्टूबर को जिला शिमला के दूर दराज क्षेत्र डोडरा क्वार से सरकार की इस पहल की शुरुआत करने जा रहे हैं। शिमला में बनेगा विश्व का दूसरा सबसे लंबा रोपवे, 607 ट्रॉली लगेंगी, एक घंटे में 6000 करेंगे सफर। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में विश्व के दूसरे और देश के सबसे लंबे करीब 14 किलोमीटर के रोपवे का निर्माण कार्य जल्द शुरू किया जाएगा। राज्य सरकार ने रोपवे की पर्यावरण मंजूरी के लिए 20 करोड़ जारी कर दिए। उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री ने गुरुवार को शिमला में आयोजित प्रेस वार्ता में इस बात की जानकारी दी। सराज में मंत्री जगत सिंह नेगी के सामने आपस में उलझे कांग्रेस कार्यकर्ता, जमकर हुई धक्का मुक्की। हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले के सराज दौरे के दौरान बागवानी मंत्री जगत सिंह नेगी के थुनाग पहुंचते ही स्वागत के लिए खड़े कांग्रेस नेता जगदीश रेड्डी और ठाकुर चेतराम समर्थक मंत्री के स्वागत के दौरान आपस में उलझ पड़े। इस दौरान जमकर धक्का मुक्की हुई। इस दौरान जगदीश रेड्डी समर्थकों ने जमकर नारेबाजी की। सोशल मीडिया पर यह सियासी ड्रामा खूब वायरल हो रहा है। घर से स्कूल के लिए निकला 10वीं कक्षा का छात्र हुआ लापता, तलाश जारी। शिमला में एक सरकारी स्कूल में पढ़ाई करने वाला 10वीं कक्षा का छात्र संदिग्ध परिस्थितियों में लापता हो गया। नाबालिग जो कि मदरसे में रहने वाला है। जानकारी देते हुए शिकायत में बालूगंज मदरसा के प्रबंधक मोहम्मद तनवीर ने बताया कि हर रोज की तरह छात्र सुबह स्कूल के लिए निकला था, लेकिन शाम को नहीं लौटा। उन्होंने उसकी सभी आसपास के इलाकों में तलाश की, लेकिन कुछ पता नहीं चल पाया। इसमें उन्होंने शक जाहिर किया कि किसी ने छात्र को अगवा कर लिया है। तो ये थी आज की फटाफट खबरें। हम मिलेंगे अगले बुलेटिन में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।